गुड मॉर्निंग क्लास आज हम पढ़ेंगे axis of symmetry in allene. Allene का स्ट्रक्चर देखते हैं तो एलीन का जो फॉर्मूला होता है वो C H two double bond C double bond C H two. यहाँ पे इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू, इसका एस पी और इसका एस पी टू होता है। अगर हम इसके बॉन्डिंग की बात करें तो इस कार्बन से ये दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे इसके पास एक वैकेंट और एक ऑर्बिटल है, यहाँ पे एक कार्बन ने यहाँ पे एक बॉन्ड बना रखा है। इस कार्बन के पास दो ऑर्बिटल हैं। अब क्या होता है, ये जो है ये एक प्लेन में है तो इन दोनों में ओवरलैपिंग हो जाती है, ठीक। तो यहाँ पे एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड बनेगा। अब इस कार्बन की बात करें तो ये तुम्हारा किस प्लेन में है, एक्स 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 प्लेन में है, लेकिन ये तुम्हारा क्या है, ये कार्बन के परपेंडिकुलर है, मतलब ये जेड प्लेन का, जेड समझ लो, ठीक है। तो अब क्या है, इन दोनों में ओवरलैपिंग पॉसिबल नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कार्बन को थोड़ा सा टिल्ट करेंगे, उसको 90 डिग्री पे क्या करेंगे, रोटेट करेंगे। जब रोटेट करेंगे तो ये जो दोनों प्लेन में हाइड्रोजन है, एक बिलो द प्लेन चला जाएगा और एक अबव द प्लेन चला जाएगा, और ये वाला ऑर्बिटल क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर आ जाएगा। जैसे ही ये परपेंडिकुलर आएगा, आसानी से इन दोनों में भी क्या हो जाएगी, ओवरलैपिंग। तो एलीन के स्ट्रक्चर में हम क्या देखते हैं, carbon double bond carbon double bond carbon, और इस, इस कार्बन के साथ दोनों हाइड्रोजन प्लेन में और इस कार्बन के साथ दोनों हाइड्रोजन, एक बिलो द प्लेन है, एक अबव द प्लेन है। अब इसमें हम एक्सेस डालते हैं, एक एक्सेस हम यहाँ से डालते हैं। तो जब हम यहाँ से सी टू एक्सेस डालेंगे तो ये क्या है, ये मॉलिक्यूल रोटेट होगा। तो जब ये रोटेट होगा तो ये क्या हो जाएगा, ये इसको, इसको रिप्लेस करेगा और ये इसको रिप्लेस करेगा। ऐसे ही ये वाला हाइड्रोजन इसको रिप्लेस करेगा और ये वाला हाइड्रोजन इसको रिप्लेस करेगा। आइए इसको हम क्यूब में रख के देखते हैं। हमने एक क्यूब बनाया, उस क्यूब में हम एलीन के स्ट्रक्चर को रखते हैं, जैसे हम किसको रखे थे, टेट्राहाइड्रोन को रखा था हमने। अब क्या है, इसके हाइड्रोजन एटम को रखते हैं, चार हाइड्रोजन एटम है, तो क्या करेंगे, इस कार्बन से एक पॉइंट छोड़ के दूसरे पे हमने हाइड्रोजन रखा, फिर एक पॉइंट छोड़ के इस पे रखा, फिर एक पॉइंट छोड़ के इस पे रखा, फिर एक पॉइंट छोड़ के इस पे रखा, ठीक है। अब हम क्या देख रहे हैं, ये हमको क्या मिल गया, एक दो तो प्लेन में और एक प्लेन से अबव द प्लेन है, एक बिलो द प्लेन है। तो अभी हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने सी टू एक्सेस डाला था। अब हम यहाँ पे ये हमारा क्या हो जाएगा, वाई प्लेन, ठीक है। इस क्यूब के हिसाब से देखो तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वाई प्लेन। अब हम एक एक्सेस यहाँ से डालते हैं, एक्स एक्सेस इस वाले पॉइंट से, और इसको हम रोटेट करेंगे। तो जब हम इसको रोटेट करेंगे तो हमें एक सी टू एक्सेस यहाँ से मिलेगा, और जब हम एक एक्सेस यहाँ से डालते हैं परपेंडिकुलर, इस कार्बन के परपेंडिकुलर, तो हमें एक सी टू एक्सेस यहाँ से मिलेगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, प्रिंसिपल एक्सेस यहाँ पे क्या है, सी टू, ये वाला हमारा क्या है, प्रिंसिपल एक्सेस। तो हम क्या लिखेंगे, C two comma two C two perpendicular C two. आइए इसको मॉडल से समझते हैं।
ये देखिए ये वाला मॉडल, ये है एलीन का स्ट्रक्चर। I hope आपको विजिबल होगा। दो हाइड्रोजन प्लेन में है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ठीक है, डबल बॉन्ड दिख रहा है I think आप लोगों को, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, फिर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, और ये एक हाइड्रोजन अबव the plane है, एक हाइड्रोजन बिलो the plane है। हमने एक्सेस कहाँ से डाली थी? एक एक्सेस हमने यहाँ से डाली थी, एक, एक एक्सेस तो हमने यहाँ से डाली थी, ठीक है, एक सेकेंड, एक एक्सेस हमने यहाँ से डाली, ठीक है, एक एक्सेस हम ऊपर से डालते हैं ऐसे करके, एक एक्सेस हम ऊपर से डालेंगे, इस वाले प्लेन से डालेंगे, और एक एक्सेस हम परपेंडिकुलर डालेंगे। यहाँ क्यूब, क्यूब में हमने इसको समझा दिया, एक वाई एक्सेस से डाल रहे हैं, एक हम जेड एक्सेस से डाल रहे हैं और एक हम एक्स एक्सेस से डाल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं एथेन। एथेन का फॉर्मूला होता है C S three C S three, single bond C S three, ठीक है। अब एथेन का अगर स्ट्रक्चर बनाए तो इसमें देखते हैं क्या इस, ये है एथेन का स्ट्रक्चर, ये देखिए ये, ठीक है। अगर हम इसको ऐसे रखें तो देखो ये क्या है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ, ठीक है। तो अगर हम यहाँ ऊपर से एक एक्सेस डालते हैं तो ये मॉलिक्यूल क्योंकि थ्री एटम्स है तो कितने बार रोटेट होगा, थ्री टाइम। तो इसमें ऊपर से क्या मिलेगा, C three axis of symmetry. I hope आपको विजिबल होगा, ठीक है। इसमें क्या मिल रहा है, C three axis of symmetry, ठीक है। अब एक एक्सेस हम इन दोनों हाइड्रोजन के बीच से डालेंगे, इन दोनों हाइड्रोजन के बीच से एक एक्सेस डालेंगे, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, सी टू एक्सेस। एक एक्सेस हम यहाँ से डालेंगे इन दोनों हाइड्रोजन के बीच से, एक सी टू एक्सेस हमें यहाँ से मिलेगा और एक सी टू एक्सेस हमको यहाँ से मिलेगा, ठीक। I hope आपको विजिबल होगा मॉडल के थ्रू, ठीक। हमने क्या बोला, एक एक्सेस तो हम यहाँ से डालेंगे, ठीक है, C three axis of symmetry होगी। एक एक्सेस हम इन दोनों हाइड्रोजन के बीच से डालेंगे यहाँ से, यहाँ से। तो जब हम यहाँ से एक एक्सेस डालेंगे तो हमें क्या मिल रहा है, C two axis of symmetry यहाँ से मिलेगी इन दोनों हाइड्रोजन के बीच से। ऐसे ही यहाँ पे देखिए, इन दोनों हाइड्रोजन के बीच हम एक एक्सेस डालेंगे तो, तो भी हमें क्या मिलेगा, C two axis of symmetry. इन दोनों को हम थोड़ी देर के लिए हाइड कर लें। देखिए अगर हमने एक एक्सेस यहाँ से डाला तो हमें क्या मिलेगा, सी टू एक्सेस। ऐसे ही अगर हम इन दोनों हाइड्रोजन के बीच से एक एक्सेस डालेंगे तो C two axis of symmetry मिलेगा, और ऐसे ही अगर हम यहाँ से एक्सेस डालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, C two axis of symmetry. तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, हम एक सौ लिख सकते हैं C three comma three C two, तीन बार C two axis of symmetry मिल रही है इसमें, three C two perpendicular C three.
ऐसे ही देखिए फेरोसिन, ये है फेरोसिन का एक्लिप्स्ड स्ट्रक्चर और ये स्टैगर्ड, ठीक है, क्योंकि इसमें पाँच एटम हैं। ये क्या है देखो, साइड डाई साइक्लोपेंटा, फिर इसमें आयरन के साथ ये जुड़ा हुआ है। तो यहाँ मैंने आयरन लिख दिया और यहाँ पे दो साइक्लोपेंटेन रिंग लगा दी है इसके साथ। अब देखिए इसमें यहाँ पे इस पेंटेन रिंग का कॉर्नर ऊपर है तो इसका भी कॉर्नर ऊपर है, दोनों क्या है, सब सेम सेम है। यहाँ पे इसका कॉर्नर ऊपर है और यहाँ पे इसका कॉर्नर अपोजिट है। अब क्या करेंगे बेटा, यहाँ से जब हम सी टू एक्सेस डालेंगे तो ये मॉलिक्यूल टू टाइम्स रोटेट होगा। जब हम यहाँ से कोई एक्सेस डालेंगे तो ये मॉलिक्यूल ये इसको रिप्लेस करेगा और ये इसको रिप्लेस करेगा। तो इसमें क्या है, C two axis of symmetry. और एक एक्सेस अगर हम यहाँ से डालें, यहाँ से, क्योंकि इसमें कितने एटम है, five, one two three four five, तो कितने axis of symmetry मिलेगी इसमें, C five axis of symmetry. तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, C five comma five C two perpendicular C five, ठीक, ऐसे हमें स्टैगर्ड का भी मिलेगा। अब बात करते हैं साइक्लोहेक्सेन का। साइक्लोहेक्सेन का स्ट्रक्चर कैसे होता है, ये देखिए, ये एक सेकंड में दिखा रही हूँ साइक्लोहेक्सेन का स्ट्रक्चर। ये है साइक्लोहेक्सेन का स्ट्रक्चर, ये ये है आपका साइक्लोहेक्सेन का स्ट्रक्चर। ये carbon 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 और हर कार्बन से दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। इसमें से भी दो हाइड्रोजन जुड़े हैं, वो मैंने विजिबल नहीं किया है, ठीक है। यहाँ से भी दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो हाइड्रोजन और यहाँ भी दो हाइड्रोजन, ठीक है। अगर इस स्ट्रक्चर को हम कुछ इस तरीके से रख दें, इस तरीके से रख दें, ठीक, स्ट्रक्चर को दिख रहा है आप, I think आप लोगों को दिख रहा होगा ये, ये तो ये वही यही वाला स्ट्रक्चर हो गया, बस हमने इसमें हाइड्रोजन नहीं शो किया है, ठीक है। अब एक चीज़ में देख लेते हैं, ये जो हाइड्रोजन बेटा लगे होते हैं, अगर हाइड्रोजन अप साइड में लगा है, one two three up side में लगा हो या फिर हाइड्रोजन डाउन साइड में लगा हो, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं एक्सियल हाइड्रोजन। फिर से देखते हैं, अगर हाइड्रोजन अप वन टू और थ्री अप साइड में लगा है तो इसको हम एक्सियल, और डाउन साइड में लगा है वन टू और थ्री तो हम इसको बोलते हैं एक्सियल। लेकिन एक्सियल के अलावा जो हाइड्रोजन साइड बाय साइड लगे होते हैं उनको हम बोलते हैं इक्विटोरियल हाइड्रोजन। तो टोटल साइक्लोहेक्सेन में देखें तो कितने हाइड्रोजन एटम होते हैं, ट्वेल्व, जिसमें से सिक्स हाइड्रोजन एटम आपके एक्सियल होते हैं और सिक्स हाइड्रोजन एटम आपके क्या होते हैं, इक्विटोरियल।
अब इसका स्ट्रक्चर एक बार हम फिर से आपको दिखाते हैं मॉडल के थ्रू। ये क्या है, एक कार्बन ऊपर है, फिर एक कार्बन, एक कार्बन ऊपर है, ठीक है, यहाँ से देखिए ये वाला एक कार्बन ऊपर है, फिर दो कार्बन क्या है नीचे हैं ये, ठीक। तो दो कार्बन हमने क्या कर दिया, नीचे बना दिया। अब फिर क्या है, दो कार्बन फिर ऊपर गए हैं, तो दो कार्बन हमने क्या कर दिया, ऊपर कर दिया। ये ये है आपका साइक्लोहेक्सेन का चेयर फॉर्म का स्ट्रक्चर, ठीक है। अब इसमें आप क्या विजिबल हो रहा है, इसमें ये विजिबल हो रहा है कि ये, ये जो कार्बन है ये, ये ऊपर वाले one two three, one two three, one two three, ये ऐसे क्या बना रहे हैं, एक ट्रायंगल बना ले रहे हैं। ऊपर देखिए एक ट्रायंगल बन रहा है आपका, ऐसे देखिए, ऐसे दिखाती हूँ मैं, एक ट्रायंगल बन रहा है, वहाँ एक लाइन यहाँ से बनाइए, एक ऐसे, फिर ऐसे, ऊपर क्या बन रहा है आपका, ट्रायंगल बन रहा है। मैं एक बार दिखाती हूँ, मेरे पास I think हाँ है। देखिए यहाँ पे क्या बन रहा है, ये ट्रायंगल बन रहा है, इस कार्बन से एक ट्रायंगल बन रहा है ऊपर की साइड में बन रहा ट्रायंगल, ठीक। ऐसे ही नीचे देखिए वन टू then three, क्या है, वन टू थ्री, यहाँ भी एक ट्रायंगल बन रहा है। तो आप क्या देख रहे हैं, इसका कॉर्नर इधर आ रहा है तो इस ट्रायंगल का कॉर्नर अपोजिट जा रहा है, ऊपर वाले का कॉर्नर इस साइड में आ रहा है और नीचे वाले का कॉर्नर इसके अपोजिट जा रहा है। तो इसको हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं, इसको हम ऐसे ड्रॉ सकते हैं। जो आपका ये देखिए, ये ऊपर वाले का, ये ऊपर वाले का कॉर्नर हो गया, इसके जस्ट अपोजिट नीचे वाले का कॉर्नर होगा, ठीक है। ऐसे होता है साइक्लोहेक्सेन का स्ट्रक्चर। पहले एक कार्बन क्या है, एक कार्बन है, फिर दो कार्बन है, ऐसे समझिए, ऐसे एक कार्बन ऊपर है, ऐसे एक कार्बन ऊपर है, दो कार्बन नीचे है, फिर दो कार्बन ऊपर है, फिर एक कार्बन नीचे है, ठीक है। तो ये क्या अपोजिट बना ले रहे हैं, अभी आपको बताया था मैंने मॉडल के थ्रू। देखिए ये ऐसे अपोजिट, ये ये ट्रायंगल, ये इस, इसका तिकोना पार्ट ये है और नीचे वाले का तिकोना पार्ट आपका किधर जा रहा है, नीचे वाले का तिकोना पार्ट इधर जा रहा है। तो एक दूसरे का अपोजिट आ रहे हैं ट्रायंगल्स, ठीक है। तो ऊपर वाले का एक ट्रायंगल्स ये बन गया, नीचे वाले का ट्रायंगल्स ये बन गया अपोजिट, ठीक। अब देखो इसमें कितने कॉर्नर है, वन टू थ्री। तो इसमें क्या होगा, एक तो आपका बीच से जब हम एक्सेस डालेंगे तो इसमें क्या मिलेगा, C three axis of symmetry. कितने कॉर्नर्स है, वन टू थ्री। जब हम बीच से इसमें एक्सेस डालेंगे इस वाले पॉइंट से, तो यहाँ पे हमें मिलेगा C three axis of symmetry. एक axis of symmetry हमें इधर से मिलेगा, कैसे मिलेगा देखते हैं उसको। ये कॉर्नर है, ये फ्रंट का कॉर्नर कॉर्नर है और ये बैक का कॉर्नर है। तो यहाँ से जब हम एक एक्सेस डालेंगे तो ये क्या हो रहा है, हमें C two axis of symmetry मिल रही है। तो टोटल कितने कॉर्नर है, one two three four five six, six corner है, क्योंकि एक एक्सेस दो कॉर्नर से पास हो रहा है तो हमें कितने सी टू मिलेंगे, थ्री सी टू। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, C three comma three C two perpendicular C three. Same ऐसे ही स्ट्रक्चर देखते हैं हम एस एट का। एस एट का स्ट्रक्चर कैसे बनता है, क्राउन शेप का। ये देखिए, ये है आपका एस एट का स्ट्रक्चर, ये क्राउन शेप का होता है। इसमें देखिए बेटा, एक सल्फर एटम, दो सल्फर एटम, ये थोड़ा नीचे जाएँगे, ये सल्फर एटम ऊपर जाएगा, ये नीचे आएगा, ये ऊपर जाएगा, उसके बाद ये नीचे आएगा, ये ऊपर जाएगा, ये नीचे आएगा, ठीक है। इस सल्फर एटम को अब हम क्या करते हैं, ध्यान से देखिएगा, इसमें क्या है, इस वाले स्ट्रक्चर में देखिए जरा सा, एक सल्फर एटम ऊपर है, दो नीचे हैं, एक सल्फर एटम ऊपर है और दो सल्फर एटम क्या है, नीचे हैं, फिर दो सल्फर एटम ऊपर हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, फिर आपका दो सल्फर एटम क्या है, थोड़ा डाउन है, नीचे, ठीक, और एक सल्फर एटम ऊपर है, ठीक है। तो ऊपर कौन कौन से सल्फर एटम है जरा देखते हैं। एक ये वाला सल्फर एटम, ठीक है, ये वाला सल्फर एटम क्या है आपका, अप साइड है। उसके बाद ये दोनों सल्फर एटम क्या है, डाउन साइड है। उसके बाद ये दोनों सल्फर एटम आपके अप साइड है, जिसपे मैं थोड़ा सा निशान लगा दे रही हूँ ये, ठीक है। उसके बाद कौन सा सल्फर एटम है, ये वाला, ठीक है। तो कैसे बन रहा है आपका, तिकोना, फिर दो, फिर तिकोना। तो ये बर्फी के शेप का बन रहा है, देखो ऐसे तिकोना, फिर दो सल्फर एटम, फिर एक सल्फर एटम, ऐसे बन रहा है ये वाला स्ट्रक्चर। समझ में आया? देखो मैंने क्या किया है, इस वाले देखो एक सल्फर एटम ऊपर है, दो नीचे हैं, फिर वो दो ऊपर है, फिर दो नीचे हैं, फिर एक ऊपर है। एक सल्फर एटम ऊपर है, दो नीचे हैं, फिर दो ऊपर हैं, फिर दो नीचे हैं, फिर एक ऊपर है। तो ऊपर वाले सल्फर एटम को जरा मिलाते हैं, इस कॉर्नर से ये सल्फर एटम, इस कॉर्नर से ये सल्फर एटम, फिर इस दोनों सल्फर एटम को इस कॉर्नर से जोड़ दो, तो कैसा शेप मिल जाएगा हमें, डायमंड शेप, ठीक। अब नीचे वाले सल्फर एटम को मिलाते हैं, ये सल्फर एटम हो गया और sorry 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 और ये वाला सल्फर एटम हो गया, ठीक है। तो ये कैसा सर, ये कैसा बना लेना है, स्क्वायर शेप का। तो इसका कैसा बन जाएगा, ये स्क्वायर शेप, ठीक। अब मैं इस मॉडल को निकाल लेती हूँ, आपको समझ में आ गया। ये चार ऊपर थे डायमंड शेप बना रहे थे, और ये दो जो नीचे थे ये कैसा बना रहे हैं आपका, स्क्वायर शेप, स्क्वायर शेप का, ठीक। तो ये है।
ये मैंने डायमंड ऊपर वाले सल्फर को दिखाया हुआ है और ये स्क्वायर से मैंने नीचे वाले सल्फर को, देखिए ये देखिए वन, ये डायमंड शेप में बना रहे हैं, इसमें अगर बनाएंगे तो ये कैसे बना लेंगे, डायमंड शेप का, और ये आपस में कैसे बना लेंगे, स्क्वायर शेप का। ये डायमंड शेप का और ये स्क्वायर शेप का, क्योंकि इसमें कितने कॉर्नर है, वन टू थ्री फोर, तो इसमें कितने axis of symmetry होगी, C four axis of symmetry होगी। अब देखते हैं बेटा, एक कॉर्नर, दो कॉर्नर, तीन कॉर्नर, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इसमें टोटल एट कॉर्नर है। और जब हम इन दोनों, इसके और इसके कॉर्नर के बीच जब हम सी टू एक्सेस डालते हैं, यहाँ से सी टू एक्सेस डालेंगे, ठीक है, तो हमें जब हम यहाँ से एक्सेस डालेंगे तो हमें C two axis of symmetry मिलेगी, ठीक है। आप इसको रोटेट करके देखिएगा। तो अगर एक एक्सेस दो कॉर्नर को कवर कर रहा है, एक एक्सेस इस और इस दोनों कॉर्नर को कवर कर रहा है, ये जरा सा गड़बड़ हो गया, या इस कॉर्नर से आएगा इस, ठीक है, एक एक्सेस आपका टू कॉर्नर को कवर कर रहा है, तो टोटल एट कॉर्नर्स हैं, तो कितने C two axis of symmetry मिलेगी इसमें, four C two axis of symmetry मिलेगी। तो हम कैसे लिख सकते हैं, C four comma four C two perpendicular C four. अब बात करते हैं axis of symmetry in heterodiatomic molecule and heterodiatomic like molecule. Heterodiatomic molecule मतलब दो एटम हो और वो दोनों हेट्रो हो, एक जैसे ना हो, जैसे आपका एच सी एल। तो एच सी एल का अगर हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करें तो हाइड्रोजन का साइज छोटा होता है और क्लोरीन का साइज बड़ा होता है, ठीक है। तो इन दोनों को अगर हम देखें, इन दोनों का एक शेप ड्रॉ करें तो ये हमें कैसा मिल रहा है, सिलेंडर शेप का मिल रहा है हमको, ठीक है, कोन शेप समझ लो इसको। तो क्योंकि ये राउंड शेप है तो इसमें इन्फिनाइट axis of symmetry होगी। इसको हम ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं या फिर इसको हम पलट के ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हैं, हाइड्रोजन ऊपर क्लोरीन नीचे या फिर क्लोरीन ऊपर हाइड्रोजन नीचे। तो जब हम यहाँ से एक्सेस डालेंगे या फिर यहाँ से एक्सेस डालेंगे तो इन्फिनाइट axis of symmetry हमको इसमें मिलेगी। तो जितने भी आपके हेट्रोडाइएटॉमिक मॉलिक्यूल होते हैं, ठीक है, उन सभी के सभी में C infinite axis of symmetry present होती है। अब आइए बात करते हैं हेट्रोडाइएटॉमिक लाइक मॉलिक्यूल। जैसे आपका ये क्या है, तीन एटम है, वन टू थ्री, लेकिन हम इसको बोल रहे हैं हेट्रोडाइएटॉमिक लाइक मॉलिक्यूल क्योंकि यहाँ पे हम इसको एक ही एटम कंसीडर कर रहे हैं सी एन, ठीक है, ये आपस में जुड़े हैं और इन दोनों की बॉन्डिंग हुई हाइड्रोजन से। तो ये क्या है, ये हेट्रोडाइएटॉमिक लाइक मॉलिक्यूल है। तो जो axis of symmetry आपका हेट्रोडाइएटॉमिक मॉलिक्यूल में प्रेजेंट होगा, सेम वही axis of symmetry आपका हेट्रोडाइएटॉमिक लाइक मॉलिक्यूल में भी प्रेजेंट होगा।
अब आइए बात करते हैं axis of symmetry in homodiatomic molecule and homodiatomic like molecule. तो होमोडाइएटॉमिक मॉलिक्यूल का मतलब होता है सेम, जैसे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन में दो एटम है, ठीक है, तो ये दोनों एटम क्या है, सेम है। यहाँ हेट्रो में ये दोनों एटम क्या थे, डिफरेंट थे। अब इसमें देखें तो एक ऑक्सीजन यहाँ है, मैंने ड्रॉ किया, एक ऑक्सीजन यहाँ ड्रॉ किया, तो ये क्या है, ठीक है, ये दोनों क्या है, सेम है। जबकि यहाँ पे हमें दोनों सेम नहीं मिल रहे थे, इधर मोटा मिल रहा था, इधर पतला मिल रहा था। तो अगर हम ऊपर से इस वाले पॉइंट से एक्स कोई भी एक्सेस डालेंगे तो हमें सेम ऐसे ही जैसे इसमें हमने डाला था, तो हमें C infinite axis of symmetry मिलेगी। लेकिन अगर हम यहाँ से, यहाँ से एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री डालेंगे तो क्योंकि क्या है, ये हाथ इधर भी इक्वल है, इधर भी इक्वल है, तो ये क्या है, C two axis of symmetry यहाँ प्रेजेंट होगी। लेकिन ये जो C two axis of symmetry है ये हमें इन्फिनाइट टाइम मिलेगी, इसलिए हम इसको क्या लिख सकते हैं, C infinite comma infinite C two perpendicular C infinite. तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं होमोडाइएटॉमिक लाइक मॉलिक्यूल। तो जैसे आपका कार्बन डाइऑक्साइड है, ये क्या है, होमोडाइएटॉमिक लाइक मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एक तो अगर हम यहाँ से एक्सिस ऑफ सिमेट्री पास कर रहे हैं इस वाले पॉइंट से, तो हमें C infinite axis of symmetry मिलेगा, और जब हम यहाँ से एक्सेस डालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, C two axis of symmetry मिलेगी, वो भी इन्फिनाइट टाइम। तो I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। Thank you.